जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाटो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली SSC GD की फाइनल CUT OFF को लेकर है, क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे हैं वो कमेंट्स कर रहे हैं कि सर अब फाइनल मेरिट कितनी बढ़ सकती है। जैसे कुछ बच्चों के जो नंबर है वो मान के चलिए कि जो अभी फिजिकली CUT OFF आई है उसके आसपास में, जैसे एक नंबर किसी का ज़्यादा, किसी का दो नंबर ज़्यादा, किसी के चार नंबर ज़्यादा, किसी के तीन नंबर ज़्यादा है, उन बच्चों को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उनको पता है कि अभी पड़ाव दो रह गए, पहले फिजिकल पास करना, उसके बाद में फिर आपको मेडिकल क्वालिफाई करना है, और इसके बीच में दो मेरिट लिस्ट और लगनी है, जैसे एक फिजिक मेडिकल के लिए आनी है और फिर एक FINAL CUT OFF आनी है। तो FINAL CUT OFF कितनी जा सकती है, फिजिकल में कितने बच्चे क्वालिफाई होते हैं, या इसके बाद में कितना गुना पास किए जाएंगे और वो किस आधार पर लिस्टें बनेगी, ये पूरा का पूरा जो वीडियो है पूरा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से पोस्ट ऑफ वैकेंसी आ रखी है, किस प्रकार से इसको पास कर रखा है। जैसे आप सोच रहे हो इतनी आसान नहीं है। SSC GD की जो मेरिट बनती है ना लाडलो, उसमें कई आरक्षण कई पहलू होते हैं। जैसे आप सबसे पहले SSC GD की जो मेरिट बनती है वो बनती है राज्य के स्तर पर। किसके स्तर पर? राज्य के स्तर पर। सबसे पहला जो आरक्षण जुड़ता है इसमें वो जुड़ता है राज्य। राज्य के बाद में अगला जो आरक्षण जुड़ता है वो जुड़ता है जिला। जैसे राज्य कैसे, जैसे हर एक राज्य की आपको पता अलग मेरिट होती है। फिर जिले के आधार पर तीन भागों में बांटा गया, वो तीनों की अलग जनरल, नक्सल और बॉर्डर, इनकी मेरिट अलग बनती है। अब जिलों में भी एक पंगा है। क्या पंगा है? देखिए जितने भी जो जिले हैं उन जिलों में भी ये होता है कि अलग अलग आधारित, जैसे जनरल कैटेगरी अलग अलग भागों में बांटी गई है। पहली यूआर यानी जनरल कैटेगरी, फिर ओबीसी जिलों में, फिर एससी, एसटी और जो नई कैटेगरी ऐड की है ईडब्ल्यूएस, ठीक है, इसमें भी पांच कैटेगरी हो गई। अब इन कैटेगरियों में भी एक आरक्षण और जुड़ता है लाडलो, वो आरक्षण कौन सा है? वो आरक्षण है गर्ल्स के लिए अलग और बॉयज के लिए अलग। अब जो CUT OFF बनती है उसमें इतने पड़ाव होते हैं, यानी सबसे पहले राज्य के आधार पर सीटें डिवाइड होती है, फिर राज्य की जो सीटें होती है वो जिले के आधार पर डिवाइड होती है कि हाँ नक्सल जिलों की इतनी सीटें हैं, बॉर्डर एरियो की इतनी सीटें हैं और जनरल एरियो की इतनी सीटें हैं। अभी मैं आपको आगे समझाऊंगा किस प्रकार जो वैकेंसी की आपने पोस्ट ऑफ वैकेंसी देख रहे हो पचास हजार, वो किस प्रकार से डिवाइड हो रखी है, उसको पहले समझना जरूरी है। तब आप समझोगे कि जनरल कैटेगरी की मेरिट कहाँ जा सकती है, या ओबीसी की कहाँ जा सकती है, एससी की कहाँ जा सकती है, या एसटी की कहाँ जा सकती है। अगर मैं आपको ये बोलूं कि देखिए FINAL CUT OFF आपकी प्लस एक चली जाएगी या प्लस पांच चली जाएगी या प्लस दस चली जाएगी, इससे क्या मतलब है, ये किसकी चली जाएगी प्लस एक प्लस दस, क्योंकि अलग अलग कैटेगरी वाइज अलग अलग CUT OFF आएगी, ये तो निश्चय ही आप सभी इसको जानते हैं।
तो ये आरक्षण जुड़ जाते हैं। पहले मतलब राज्य स्तर पर, फिर जिला स्तर पर, फिर जिले में भी तीन कैटेगरी, एक जनरल, एक नक्सल और एक बॉर्डर। अब इन तीन कैटेगरी में भी ये पांच कैटेगरी लागू होती है, कौन सी? जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी, ठीक है। ये कैटेगरी लगने के बाद में इनमें भी ये दो कैटेगरी और लगती है, कौन सी? मेल और फीमेल, यानी गर्ल्स और बॉयज की अलग अलग कैटेगरी वाइज CUT OFF बनती है। इस आधार पे तो बनती है, इस आधार पे मतलब डिवीजन होती है जो CUT OFF SSC GD की वो इतने पड़ाव में फंसती है। अभी कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके नंबर कम है लेकिन लिस्ट में नाम है। मैं आपको बता दूं, ऐसा कई बार फाइनल मेरिट लिस्ट में भी हो जाता है। अब आप बोलोगे सर फाइनल मेरिट लिस्ट में तो नॉर्मलाइजेशन का कोई मतलब नहीं है, तो वहां कैसे हो सकता है, वहां कौन सी नॉर्मलाइजेशन नंबर बढ़ गए? नहीं, वहां पर एक दो नंबर पर आधारित होता है। जब मान के चलिए कि एक पोस्ट बची हो और दो कैंडिडेट है, ठीक है, तो उन दोनों में जब कंपटीशन होता है तो एज के आधारित भी दे देते हैं और ए भाग और बी भाग के आधारित भी दे देते हैं। तो मान के चलिए कि 170 CUT OFF लगी है, किसी के एक सौ उनसत्तर पॉइंट पांच पर भी सिलेक्शन हो जाता है। ऐसा हुआ है, मैं आपको उसको प्रूफ भी दिखा सकता हूँ, ठीक है। अब हम बात करें कि इस बार जो वैकेंसी आई है आपकी, उसमें देखिए पोस्ट ऑफ वैकेंसी अगर हम मेल की बात करें तो जो जनरल आपके डिस्ट्रिक्ट है हर एक स्टेट के, तो जनरल डिस्ट्रिक्ट में टोटल वैकेंसी है पच्चीस हजार नौ सौ छियालीस पोस्ट की। किसमें? जनरल डिस्ट्रिक्ट में। बात करें अगर हम नक्सल की, इसकी बात करें नक्सल की अगर बात करें तो नक्सल डिस्ट्रिक्ट के लिए सात हजार दो सौ निन्यानवे पोस्ट आई है और बॉर्डर एरिया की हम बात करें तो उसके आई है ग्यारह हजार एक सौ चौरानवे पोस्ट। ये टोटल पोस्ट ऑफ वैकेंसी अभी आई है, ठीक है। अब इसमें पास कितना किया गया है, आप सब अगर ध्यान से देखोगे तो पास किया गया तीन लाख चौबीस हजार, जबकि अगर इसका आठ गुना किया जाए, कितना गुना किया जाए लाड लो, आठ गुना किया जाए तो लगभग तीन लाख पैंतीस हजार और समथिंग कुछ वैकेंसी पास होनी चाहिए थी अगर आठ गुना, तो आठ गुना से भी कम पास किया गया है, आठ गुना से भी कम पास किया गया, पूरा पूरा आठ गुना भी पास नहीं किया गया, ये ध्यान रखिएगा, पूरा आठ गुना भी पास नहीं किया गया है, जबकि आठ गुना पास होना चाहिए। अगर आठ गुना पास होता तो लगभग तीन लाख पैंतीस हजार के आसपास वैकेंसी, पोस्ट ऑफ वैकेंसी इसकी आठ गुना होती है, इतनी पास होनी थी, लेकिन हुई है तीन लाख चौबीस हजार पांच सौ आठ पोस्ट पर ही बच्चों को क्वालिफाई दिया है, ठीक है। अब देखिए अगर बात करें कि जनरल कैटेगरी में लड़कों की मेरिट कितनी जा सकती है, तो पहले आप इस बात को समझिए कि जो तीन लाख चौबीस हजार बच्चे हैं, जो ये जो तीन लाख चौबीस हजार जो बच्चे हैं, इनमें से मैं आपको बता दूं चौबीस हजार बच्चे ऐसे होंगे जो फिजिकल के लिए जाएंगे ही नहीं। ध्यान रखना ये आंकड़े, चौबीस हजार के आसपास बच्चे ऐसे होंगे जो फिजिकल के लिए शायद जाएंगे भी नहीं। क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि इनमें कुछ बच्चे ऐसे हैं जो रेलवे ग्रुप डी में जिन नौकरी करना चाहते हैं, या उन्होंने पेपर प्रैक्टिस के आधार पर दे दिया, या कम एज के कारण उन्होंने पे, पेपर दे के देखा है, या ज़्यादा एज के कारण उन्होंने सिर्फ पेपर देख के देखा है, या कुछ बच्चों का सीजीएल में सिलेक्शन हो गया हो, या वो सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, तो लगभग चौबीस हजार के आसपास ऐसे बच्चे हैं जो फिजिकल देने ही नहीं जाएंगे। देखना इन बच्चों में अनुपस्थिति आपने पेपर में भी देखी थी, फिजिकल के समय भी अनुपस्थिति आप देखोगे, बहुत सारी अनुपस्थितियां देखने को मिलती है, इसमें कोई संदेह नहीं। अब बच्चे लगभग तीन लाख, तीन लाख के आसपास बच्चे पेपर देने जाएंगे। इसमें जो फेल का रेशियो रहता है लाडलो वो थोड़ा सा कम रहता है, लेकिन हाँ फिर भी आप ये मान के चलिए कि लगभग इनमें से पचास हजार से लेकर पिचहत्तर हजार तक बच्चे फेल हो जाएंगे रनिंग में। कुछ रनिंग में छट जाएंगे, कुछ हाइट में छट जाएंगे, कुछ चेस्ट मेजरमेंट में छट जाएंगे। पचास हजार से लेकर पिचहत्तर हजार बच्चे हैं, उनमें से जैसे कुछ रनिंग क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि पाँच किलोमीटर रनिंग चौबीस मिनट का समय नहीं कर पाते हैं बहुत सारे बच्चे। ठीक है, हमने भी देखे हमारे अकेडमी में भी है बहुत सारे बच्चे जो अभी अभी आए हैं, एडमिशन लिए हैं फ़िज़िकल बैच में, नहीं कर पाते हैं। तो कुछ पाँच किलोमीटर नहीं कर पाएंगे, कुछ जो हाइट का मेजरमेंट है वो क्वालिफाई नहीं होंगे, तो ये बच्चे भी फिर नहीं जा पाएंगे। अब बच्चे कितने बच्चे बच्चे बड़े लगभग मान के चलिए दो लाख पच्चीस हजार बच्चे, दो लाख पच्चीस हजार से लेके दो लाख पचास हजार से कम ही, पचास हजार से ऊपर तो नहीं, दो लाख पच्चीस आप मान के चलिए इतने बच्चे फिजिकल क्वालिफाई होके कट ऑफ के लिए जाएंगे। ठीक है, अब इन बच्चों में से कितना गुना लिया जाएगा? इन बच्चों में से इनका तीन गुना लिया जाएगा। अगर इनको जोड़ा जाए तो लगभग ये मान के चलिए कि पच्चीस हजार और सात हजार, बत्तीस और ग्यारह तैंतालीस, यानी चवालीस हजार के आसपास है। तो चवालीस हजार का तीन गुना कर लीजिए, बारह हाथ का एक, बारह और तेरह, लगभग एक लाख बत्तीस हजार, यानी इनमें से फिफ्टी परसेंट बच्चे क्वालिफाई हो जाएंगे। किसके लिए? मेडिकल के लिए। यानी इन बच्चों में से फिफ्टी परसेंट बच्चे क्वालिफाई होंगे मेडिकल के लिए। फिफ्टी परसेंट का मतलब समझ रहे हैं आप कि कट ऑफ कितनी जा सकती है मेडिकल की। तो मैं आपको बता दूं जो जनरल डिस्ट्रिक्ट है इसमें लड़कों की जो कट ऑफ है वो जरूर दो से तीन नंबर या तीन से चार अंक उछाल मार सकती है मेडिकल के लिए। वो डिपेंड करेगा कि आप कौन से स्टेट से हो। अब आप इन्हीं में मान लीजिए चलिए, अगर आप असम से हैं, बिहार से हैं, बिहार तो नहीं, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, इन अगर आप स्टेट से हैं तो इनमें तो ये मान के चलिए मेडिकल की मैक्सिमम जो कट ऑफ जंप करेगी ना वो दो से तीन ही करेगी। लेकिन वहीं आप Rajasthan से हैं, यूपी से हैं, हरियाणा से हैं, या अपना दिल्ली से हैं, मध्य प्रदेश से हैं, बिहार से हैं, उत्तराखंड से हैं, हिमाचल प्रदेश से हैं, तो इन जो जिले हैं, ये जो राज्य हैं, इन राज्यों में कट ऑफ चार से भी ऊपर अंक जा सकते हैं। लेकिन हाँ, चार मान के चलिए कि मेडिकल के लिए जा सकते हैं चार अंक तक। अब मैं आपको बताऊं, चार से ऊपर जाने के पीछे बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पा रहे हैं इस चीज को कि सर चार चार अंक कोई मेडिकली कट ऑफ बढ़ती है क्या? बेटा इस बार जो चार अंक है ना वो क्वेश्चन के स्तर पे दो ही क्वेश्चन है, यानी अगर चार अंक बढ़ी है तो इसका मतलब ये मान के चलो कि दो अंक बढ़ी है। क्यों? क्योंकि इस बार एक क्वेश्चन दो नंबर का था, एक क्वेश्चन दो नंबर का, इसीलिए तो आपको CUT OFF बहुत हाई लग रही है, क्योंकि इस बार एक क्वेश्चन दो नंबर का था, तो जो चार अंक जाएगी ना, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि दो नंबर बढ़ गई है, क्वेश्चन के आधार पे दो ही गई है। अब बात करें हम नक्सल एरिया, तो नक्सल एरिया से ज्यादा CUT OFF नहीं बढ़ती है। जिन भी बच्चों के दो से चार अंक प्लस है वो मेडिकल के लिए क्वालिफाई हो सकता है, इसलिए उनको रनिंग बहुत अच्छे से करनी है। बॉर्डर एरिया से मैं आपको बता दूं, एसटी कैटेगरी, एससी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस, इनकी जो CUT OFF है वो ज्यादा बढ़ने के बहुत कम चांस है इनकी। तो ये मान के चलो हो सकता है कि सेम नंबर पे आ जाए, सेम नक्सल एरिया में फॉलो कर लीजिए ये तीनों कैटेगरियों में, हो सकता है कि दो नंबर बढ़े या ना ही बढ़े इन तीन कैटेगरी का। इन दोनों में जो CUT OFF बढ़ती है वो बढ़ती है ओबीसी और जनरल की, ठीक है, तो दो से चार अंक मान के चलिए। और जो जनरल एरिया है इसमें सभी की CUT OFF जंप करती है, दो दो नंबर, तीन तीन नंबर, चार चार नंबर, ठीक है। हो सकता है इस बार दो नंबर का क्वेश्चन है तो पांच नंबर तक भी चली जाए, समझ गए बात को। अब बात करें गर्ल्स की वैकेंसी पे, तो देखिए लड़कियों की जो वैकेंसी है, जनरल कैटेगरी की जो लड़कियों की वैकेंसी है लाडली, सभी बच्चियों को बता दूं लगभग तीन हजार तीन सौ अठारह पोस्ट की वैकेंसी है जनरल डिस्ट्रिक्ट से। नक्सल डिस्ट्रिक्ट से है बेटा आठ सौ अट्ठानवे पोस्ट और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से है तेरह सौ साठ पोस्ट। तो सर लड़कियों की कितनी CUT OFF जा सकते हैं? मैं आपको पिछली वैकेंसी के अगर कुछ आंकड़े दूं, दो हज़ार इक्कीस में जो वैकेंसी कंप्लीट हुई उस समय भी दस दस नंबर भी FINAL CUT OFF गई थी ऊपर। कितने नंबर? दस दस। मेडिकल CUT OFF नहीं बता रहा हूं, फाइनल बता रहा हूं, मेडिकल की नहीं जाएगी। गर्ल्स में मेडिकल की CUT OFF हमेशा कम जाती है, क्योंकि अभी जैसे कि कितनी लड़कियां पास की गई है चालीस हजार छियालीस, जबकि इनका आठ गुना किया जाए, कितना गुना किया जाए बेटा? आठ गुना, तो लगभग चौवालीस हजार कुछ पद होते हैं, जबकि चालीस हजार पास किए गए हैं। इसका मतलब क्या है कि लगभग सात या साढ़े सात गुना ही पास की गई है। इनमें भी अनुपस्थिति ज्यादा रहेगी और लड़कियां क्वालिफाई भी कुछ कम हो पाएगी, क्योंकि लड़कियां फिजिकल तौर पे ज्यादा अनफिट होती है। सोलह सौ मीटर की जो रनिंग है वो काफी लड़कियां नहीं कर पाती है, क्योंकि जो लड़के कहीं ना कहीं जीवन में जैसे मान के लो बचपन से ऐसे गेम खेलते हैं, जैसे क्रिकेट हो गया, फुटबॉल हो गया, या जिसमें भाग दौड़ का काम रहता है, इसलिए उनका मेंटेनेंस शरीर का थोड़ा बहुत रहता है। लड़कियां ऐसे गेम पसंद नहीं करती शुरू से, इसलिए फिजिकली तौर पे काफी कमजोर होती है वो, तो इसीलिए फिजिकल क्वालिफाई नहीं होती। तो लड़कियों को सभी को मैं बता दूं, जिस भी बच्चे का नाम आया है उनको मेडिकल तक जाने के लिए बहुत चांस है। अगर आप पूछो कि सर जनरल कैटेगरी से मेडिकल के लिए कितनी CUT OFF ऊपर जा सकती है, तो बहुत कम चांस है कि जनरल कैटेगरी एक तो जो जनरल डिस्ट्रिक्ट है और उसे एक ओबीसी, इन दो कैटेगरियों में हो सकता है कि दो नंबर या चार नंबर प्लस जाए। बाकी जो कैटेगरी है एस सी एस टी और ईडब्ल्यूएस, उसमें बिल्कुल भी जंप नहीं करेगी। मान के चलो एक नंबर या डेढ़ नंबर ऐसा या दो नंबर या ढाई नंबर इतना ही जंप कर सकती है, वो भी बहुत मुश्किल, क्योंकि फिजिकल में चालीस हजार में से आप क्या मानते हो, चालीस हजार में से मैं ये मानता हूं कि जो चालीस हजार नाम आए हैं इसमें से मैं आपको बता दूं लगभग चार हजार के आसपास जो लड़कियां हैं दस परसेंट वो तो अनुपस्थित रहेगी। आप जब फिजिकल देने जाओगे तब देख लेना, ठीक है। दो हज़ार अठारह वाली जो वैकेंसी थी उसमें मैं भी फिजिकल बोर्ड में था, तो मुझे पता है दस परसेंट ज़्यादा अनुपस्थिति हर रोज रहती है। अब लगभग जो छत्तीस हजार बच्चियां हैं इनमें से जो क्वालिफाई हो पाएगी ना वो पच्चीस हजार बच्चे ही हो पाएगी या उससे भी कम, या मोटा मोटा पच्चीस हजार मान लें। अब पच्चीस हजार बच्चियां हैं और इसका तीन गुना पास किया जाएगा तो लगभग पचपन सौ पोस्ट होती है इनका मिला के, तो तीन गुना का मतलब हो गया पंद्रह सोलह हजार, तो दस हजार बच्चियां यहां से छटने वाली है बस। तो सोलह हजार के आसपास बच्चियां क्वालिफाई होगी और ये बाकी बच्चियां सात से आठ हजार जो बच्चियां हैं वो छटेगी, ठीक है। सात से आठ हजार बच्चियां क्या हो जाएगी, बाहर हो जाएगी। किसके समय, मेडिकल के बाद में। मेडिकल के बाद में जो CUT OFF आएगी उसमें वो फाइनल मेट के लिए जाएंगे, ठीक है। फाइनल मेट में जाते जाते इन तीन में से एक सीट पक्की होगी। अब लड़कियों को मैं बता दूं, जरूर नहीं कि पंद्रह हजार बच्चियां मेडिकल में क्वालिफाई हो, क्योंकि बहुत सारी लड़कियां मेडिकल अनफिट भी तो होगी, बहुत सारी लड़कियां जो मेडिकल अनफिट हो जाएगी, ठीक है, मतलब काफी सारी लड़कियां जो मेडिकल अनफिट हो जाएगी, तो उनको कोई चांस नहीं है। तो लड़कियों की जो CUT OFF है लाडली, जितनी भी लड़कियां, मैं ये चाहता हूं कि आप रनिंग की बहुत अच्छी प्रैक्टिस करें और आप कोशिश करिए, इस बार आपके पास में बहुत अच्छा अवसर है, क्योंकि अगर आपका नाम आया तो मान के चलिए कि आप चालीस हजार बच्चों में हैं और चालीस हजार आठ गुना भी नहीं है, ठीक है। तो जो फेल होगी, मान लो बड़े अंक की लड़कियां भी फेल हो सकती है जिनके नंबर अच्छे हो, तो आपको बहुत गोल्डन है ये चांस, इसको छोड़ना नहीं है, बढ़िया से मेहनत करना है, लॉन्ग रनिंग करनी है। अभी भी समय है दस बारह पंद्रह दिन का, लॉन्ग रनिंग करिए बढ़िया से, और नहीं तो आप अकेडमी आके भी तैयारी कर सकते हो दस दिन पंद्रह दिन, कोई प्रॉब्लम नहीं है जब तक आपका फिजिकल नहीं होता। अगर आप घर पे भी कर सकते हो तो करिए, कोई संदेह नहीं है। बाकी CUT OFF जो लड़कियों की फाइनल ऊपर जाएगी ना, अब वो कम जाएगी, मेडिकल के लिए तो बहुत कम जाएगी, फाइनल मेट जरूर जंप करेगी। किसकी, जनरल डिस्ट्रिक्ट की, जनरल और ओबीसी कैटेगरी, नक्सल और बॉर्डर एरिया की FINAL CUT OFF भी ज़्यादा जंप नहीं करेगी। तो ये बच्चियां तो बिल्कुल बेफिक्र होकर बस आपका टारगेट ये होना चाहिए कि मैं जैसे तैसे फिजिकल पास कर लूँ और फिर मेडिकल भी पास कर लूँ, ठीक है लाडलो। जय हिंद, जय भारत। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए।